दोस्तों नमस्कार, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि एक मोबाइल नंबर से आप कितने खाते खोल सकते हैं और किन किन बैंकों में आप खाते को खोला जा सकता है। इस वीडियो में बने रहिए, काफी डिटेल में आपको जानकारी देने वाला हूं। हालांकि छोटी सी वीडियो है, लेकिन छोटी सी वीडियो में आप काफी ज्यादा आपको इन्फॉर्मेशन मिलने वाला है। तो सबसे पहले इस बात को समझते हैं, जो भी बैंक में आप खाता खुलाना चाहते हैं, जिस भी नंबर से आप खाता खोलना चाहते हैं, अगर वो नंबर किसी ने उसी बैंक में इस्तेमाल नहीं किया है तो आप खाता खोल सकते हैं। जैसे उदाहरण के लिए समझते हैं, आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में खाता खुलाना चाहते हैं, जिस भी नंबर से आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में खाता खुलाना चाहते हैं और वो नंबर आपके घर या परिवार के सदस्य कोई भी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में उसी नंबर से खाता नहीं खुलाया है तो आप खुला सकते हैं खाता। क्योंकि जब आप एक ही नंबर से दो अलग अलग SBI bank account open करते हैं तो यहाँ एसबीआई का एक रूल आता है, आप एक नंबर को एसबीआई में एक ही अकाउंट के साथ रजिस्टर कर सकते हैं। तो इस बात से आपको क्लियर हो चुका होगा कि एक नंबर से आप एसबीआई में एक ही खाता खोल सकते हैं, दो खाते को नहीं खोल सकते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में। चाहे आप किसी भी बैंक को ले लीजिए, एचडीएफसी बैंक या बैंक ऑफ बड़ौदा या पेटीएम पेमेंट बैंक, तो एक मोबाइल नंबर से एक ही खाते को आप खोल सकते हैं एक बैंक में। तो सवाल ये आता है, जैसे कि हम एक एसबीआई में खाता खोल चुके हैं, उसी नंबर से अगर किसी घर का सदस्य खोलना चाहता है बैंक ऑफ इंडिया में, बैंक ऑफ बड़ौदा में, तो एचडीएफसी बैंक में क्या हम खोल सकते हैं? जी बिल्कुल खोल सकते हैं। तो एक मोबाइल नंबर से अलग अलग बैंकों में खाता खोल सकते हैं। जैसे कि एक मोबाइल नंबर से पंजाब नेशनल बैंक में खाता खोल लीजिए, पेटीएम पेमेंट बैंक में खाता खोल लीजिए, एचडीएफसी बैंक में खाता खोल लीजिए या बैंक ऑफ बड़ौदा में खाता खोल लीजिए। तो एक मोबाइल नंबर से आप अलग अलग बैंकों में खाता खोल सकते हैं। लेकिन आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में खाता खुलाना चाहते हैं तो आपको दूसरा नंबर का प्रयोग करना चाहिए, जो उस नंबर से किसी ने खाता ना खोला हो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में, तब आपका खाता खुल जाएगा। सेम रूल नियम लागू होता है सभी बैंकों में। तो इस वीडियो में आपको काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिला होगा। अगर इस वीडियो में इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा मिला होगा तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा सकते हैं। तो फिर मिलते हैं किसी एक और नए शानदार वीडियो में।